इस वीडियो में मैं इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं friends कि आप जो है micromax के मोबाइल फ़ोन में कॉल वाइब्रेशन का setting कैसे कर सकते हैं। मतलब आपके मोबाइल फ़ोन पर जब कोई कॉल आए तो आपका मोबाइल vibrate होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, या पहले vibrate होना चाहिए, तो आप इसकी setting कैसे कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल के ऑप्शन पर जरूर क्लिक करिएगा। चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए आपको अपने micromax mobile phone के setting में जाना है। setting में जाकर नीचे आना होगा। नीचे आने पर आपको यहाँ साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना है। इसमें आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा vibrate for calls का, इस पर क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, नेवर vibrate का, ऑलवेज vibrate का और vibrate first then ring gradually. तो देखिए इसका मतलब क्या होता है, अगर आप यहाँ नेवर vibrate को सिलेक्ट कर देते हैं तो इससे क्या होगा कि आपके मोबाइल कि आपके मोबाइल फ़ोन पर किसी का भी कॉल आएगा तो आपका मोबाइल vibrate नहीं होगा, मतलब आपके फ़ोन में कंपन नहीं होगा। और अगर आप यहाँ ऑलवेज vibrate को सिलेक्ट देते हैं कर तो क्या होता है कि किसी का भी कॉल आएगा तो आपका मोबाइल रिंग टोन बजने के साथ साथ vibrate भी जरूर होगा। और अगर आप यहाँ पर ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर देंगे vibrate first then ring gradually, तो इसको अगर आप सेलेक्ट कर देंगे तो इससे क्या होगा कि दोस्तों अगर आपका आ, किसी का भी दोस्तों कॉल आपके फ़ोन पर आएगा तो दोस्तों सबसे पहले जो है आपका फ़ोन जो है vibrate करेगा और दोस्तों उसके बाद जो है आपके फ़ोन में रिंग बजना शुरू होगा। लेकिन दोस्तों सबसे पहले जो है तीन चार सेकेंड तक आपका फ़ोन जो है आपका फ़ोन जो है vibrate होगा, उसके बाद आपके फ़ोन में रिंग बजना शुरू हो शुरू होगा। तो आप जो भी रखना चाहें उसको आप यहाँ से रख सकते हैं, तो उसको आप सेलेक्ट लीजिएगा कर। तो इस तरीके से आप जो है vibrate for calls का setting कर सकते हैं micromax के मोबाइल में। वीडियो पसंद आया है वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।